रोज़कार के लिए शेहरों की उर्भागने वाले युवाओं को खेती से ही आत्मनिद्भरता का रास्ता दिखाते हुए युवा किसान विनोत कुमार ने सफलता की नई कहानी लिखी है सामा जिले की तहसिल रामगड के गाउं कर्लिया के युवा किसान विनोत कुमार भी पहले दूसरों की तरफ पारंप्री खेती करते थे लेकिन इसमें मुनाफ़कम होने के कारण उन्होंने पारंप्री खेती छोड़ गरने की खेती शुरू की अच्छी पैदावार होने के बाद विनोत कुमार ने गन्ना बीचने के बज़ाए गाउं में ही देसी गुड़ बनाने का अपना यूनिट बनाया आज विनोत कुमार अपने खेतों में पैदा होने वाले गन्नों से देशी कुड़ बनाते हैं जिसे लोगों ने भी कावी पसंद किया है और भारी मांग है वे पिछली चार सालों से केमिकल फ्री देशी कुड़ बनाकर अच्छा मुनाफ़ा कमा रहे हैं विनोत कुमार के अनुसार यूनिट लगाने में सरकार ने भी उनकी मदद की और आज वे खुद आत्म निरभर बनने के साथ दूसरों को भी रोजगार दे रहे हैं कि देखिए मैं पिछले चार साल से इसी काम में हूँ और खेती में मुनाफ़े थोड़े घट गए हैं जो हमारी पर्मपरी खेती है उसकी वज़ा से इधर आना पड़ा क्योंकि किसान जो है जहां तो जहें काम करें तो जा फिर कार्थानों में फेक्ट्री में जांके दख हां रहे हैं पarooार पाल रहे हैं और कब से कम कोई शे बेर और इससे जुड़े हुए हैं और काम कर दे हैं तो यह निदेर् ही काम होता है यह रूद की बजह फ्रव 1 चुछ़ हो जाएक आप ऌएन जी जवंए लंबर skill इसे चुरू हो ज़िए 성 Istanbul पहले हमारा ने है हमार अध नहीं कर पा रहे हैं कि हम उनकी दिमांड पूरी नहीं कर पा रहे हैं आज की डेट में कर रहे होगे सो ग्रहक अगर हमारे पास आता है तो 20-30 ग्रहक पीं घुड मिल पाता है बाकि खाली जाते रही ड़ीं देमांड की कमी नहीं है लेकिन अब अभी शोटा हमारा क्रखाना शोटा है इसको बड़ा करने के सहकें आए कि पासस्काश्ता बड़क़ पूरी होंगि ही मदद कर रही है जी धी है में देखे जिए मैंने सरकार मदद थे। लेकिन अगर काफी मत कर रही है अगर आज किसी ने काम चिजुरू करना है वो समझता है अर्थिक रूत से अगर उस सके असानी से